नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे estimation of available nitrogen in soil by Kjeldahl method. Kjeldahl के द्वारा, जेल्डाल मेथड के द्वारा जो है हम अवेलेबल Nitrogen को कैसे एस्टिमेट करते हैं, आज इसको समझेंगे। इसमें कुछ इक्विपमेंट्स और एपरेटस की ज़रूरत होती है, जिसमें जो है जेल्डाल एपरेटस का स्टैंड और जेल्डाल फ्लास्क बहुत ही नेसेसरी होता है। अब बात करें रिएजेंट की, तो 0.32 परसेंट के solution की आवश्यकता होती है, जिसको 3.2 ग्राम के solution को 250 ml के बीकर में लेते हैं and transfer it into one litre volumetric flask में ट्रांसफ़र करते हैं और उसका वॉल्यूम मेकअप करते हैं उसके नेक तक, जिसमें वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में जो नेक बना होता है, जो एक चिन्ह होता है, उस वहाँ तक जो है उसको मेंटेन करते हैं with the help of distil water के द्वारा। दूसरी प्रोसीजर की बात करें तो 2.5 परसेंट एन सोल्यूशन का जो है एक एक और सोल्यूशन तैयार करते हैं, जिसमें 25 ग्राम 25 ग्राम एन को 250 ml के बीकर में लेते हैं, जिसको ट्रांसफ़र करते हैं वन लीटर के वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में और उसका वॉल्यूम मेकअप करते हैं डिस्टिल वाटर के द्वारा। अब बात करेंगे तीसरे प्रोसीजर की, तो इसमें जो है मिक्स्ड इंडिकेटर की भी आवश्यकता होती है, जिसमें 0.07 ग्राम ऑफ मिथाइल रेड को लेते हैं और 0.1 ग्राम ऑफ ब्रोमोक्रिसरॉल ग्रीन को लेते हैं और इस इन सबको जो है 100 ml इथेनॉल में जो है वॉल्यूम मेकअप करते हैं। और चौथे प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं two percent boric acid solution की भी आवश्यकता पड़ती है। इसमें क्या है कि 20 ग्राम जो है बोरिक एसिड को 800 ml के वार्म वाटर में, गर्म वाटर को करके हीट वाटर करते हैं, जिसको जो जिससे कि ये पूरा डिज़ोल्व हो जाए, कम्प्लीटली डिज़ोल्व हो जाता है। और उसके बाद क्या करते हैं कि 20 ml जो है मिक्स्ड इंडिकेटर जो बनाए हुए हैं उसको लेते हैं और एडजस्ट करते हैं पीएच, जो सोल्यूशन हमारा है उसका पीएच 4.5 जो एडजस्ट करते हैं with dilute NaOH sodium hydroxide के द्वारा, और उसका वॉल्यूम मेकअप करते हैं एक लीटर बनाते हैं इस सोल्यूशन को। अब बात करें पाँचवें प्रोसीजर की, तो यहाँ देख सकते हैं आप 0.02 नॉर्मेलिटी का एच टू एस ओ फोर तैयार करते हैं, जिसमें 2.8 point eight M L concentrated H two S O four को 100 एम एल वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में लेते हैं और जिसका वॉल्यूम मेकअप करते हैं with the help of distil water के द्वारा। और यह जो है this will give जो है वन नॉर्मेलिटी का H two S O four तैयार होता है। अब इसको क्या करते हैं कि take two M L of one normality का H two S O four जो तैयार हुआ है उसको 100 एम एल वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में लेते हैं और उसका वॉल्यूम मेकअप करते हैं डिस्टिल वाटर से, जो कि 0.02 नॉर्मेलिटी का H two S O four तैयार हो जाता है। अब बात करें इसके प्रिंसिपल की, जैसा कि आप देख सकते हैं प्रिंसिपल इसका जो है कुछ इस प्रकार है कि आइजली मिनरलाइबल Nitrogen को एस्टिमेट करने के लिए हम एल्कलाइन केमेनो फोर सोल्यूशन को जो है यूज़ करते हैं, जो कि हाइड्रोलाइजेस करता है organic Nitrogen को, जो कि Soil में प्रेजेंट होता है। और उसके साथ साथ क्या होता है कि लिबरेटेड अमोनिया जो है कंडेंस्ड फॉर्म में होती है और कलेक्ट कर लेते हैं जिसको बोरिक एसिड में, बोरिक एसिड को अलग से जो है एक फ्लास्क में ले करके उसको जो है अमोनिया उसमें कलेक्ट किया जाता है और जो अमोनिया बोरिक एसिड में कलेक्ट होती है उसको टाइट्रेट करते हैं अगेंस्ट जो है H two S O four के सॉल्यूशन के द्वारा, जो हमारा सॉल्यूशन तैयार होता है। और इसी के साथ जो है हम लिबरेटेड अमोनिया के अमाउंट को जो है डिटरमाइन कर पाते हैं। ये मेथड जो है बहुत ही एस्टीमेट अवेलेबल Nitrogen को एस्टीमेट करने के लिए बहुत ही अच्छा है और जो बहुत ही रैपिड मतलब बहुत जल्दी और अच्छे से जो है हम एस्टीमेट कर लेते हैं अवेलेबल Nitrogen को। और बात करें अब इसके प्रोसीजर की, जैसा कि आप देख सकते हैं प्रोसीजर इसका इस प्रकार है। पहला प्रोसीजर इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या करते हैं कि फाइव ग्राम जो है Soil को, Soil सैंपल लेते हैं जेल्डाल फ्लास्क में और 25 फाइव एम एल जो है केमेनो फोर सोल्यूशन लेते हैं जेल्डाल फ्लास्क में। और बात करें दूसरे प्रोसीजर की तो जेल्डाल फ्लास्क में फाइव फाइव एम एल जो है डिस्टिल वाटर डालते हैं और जिसको with the help of measuring cylinder के द्वारा जो है उसमें डालते हैं और जिससे कि जो है Soil और केमेनो फोर दोनों जो है धुल करके अच्छे से मिक्स हो जाएँ। बात करें तीसरे प्रोसीजर की तो इसमें जो है twenty M L boric acid solution को लेते हैं 250 एम एल कैपेसिटी की कोनिकल फ्लास्क में और जो डिलीवरी जो आउटलेट पाइप होती है उसमें बोरिक एसिड सोल्यूशन को जो है उसमें ले लेते हैं और डिलीवरी ट्यूब को जो है अच्छे से उस बोरिक एसिड के सॉल्यूशन में जो है लगा देते हैं ताकि जो है उसमें एयर बबल्स ना आए। बात करें चौथे प्रोसीजर की तो इसमें जो है 25 five M L N O solution लेते हैं जेल्डाल फ्लास्क में। और पांचवें प्रोसीजर की बात करें तो ये जो है करते हैं 15 मिनट तक जो है इसको डिस्टिलेट करते हैं 15 मिनट तक। अब बात करें छठवें प्रोसीजर की, जैसा कि आप देख सकते हैं, और ये डिस्टिलेशन प्रोसेस को जो है कंप्लीट होने देते हैं, जिससे कि रेडिश पर्पल कलर का जो बोरिक एसिड है यह कन्वर्ट होकर ग्रीन कलर में हो जाता है। और जैसा कि आप देख सकते हैं। अब बात करें अगले प्रोसीजर की तो इसमें क्या होता है, सातवां प्रोसीजर हमारा ये है कि जब जो हमारा ग्रीन कलर हो जाता है तो हम वहाँ से जो है बोरिक एसिड का फ्लास्क जो है उसको निकाल लेते हैं वहाँ से और उसको टाइट्रेट करते हैं zero point zero two normality के H two S O four से, जिसमें सॉल्यूशन का कलर जो है पुनः जो है रेडिश पर्पल जो है रेडिश पर्पल हो जाता है, जो ओरिजिनल कलर होता है बोरिक एसिड सोल्यूशन का, जैसे कि आप देख सकते हैं।
बात करें आठवें प्रोसीजर की तो जो है इसमें क्या है कि पॉइंट को जो है इंड पॉइंट के रीडिंग को जो है नोट डाउन कर लेते हैं ब्यूरेट में। ब्यूरेट की जो रीडिंग आती है उसका वो एंड पॉइंट होता है, एंड पॉइंट आप लोग जानते ही हैं। और नौवां प्रोसीजर ये है कि जो हमारा ब्लैंक सैंपल होता है, एक ब्लैंक सैंपल भी रखते हैं विदाउट Soil का, उसको भी साइमल्टेनियसली जो है उसको भी टाइट्रेट करते हैं। अब बात करें कैलकुलेशन की, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ जो है कुछ फार्मूला है Nitrogen केजी पर हेक्टेयर को जो है कैलकुलेट करने के लिए, जिसको इस प्रकार कुछ इस तरह दिखाया गया है कि वेट ऑफ Soil जो है 15 ग्राम furrow slice soil 1 hectare का जो है वेट होता है, जिसका कैलकुलेशन फैक्टर है 2.24 इंटू दस के घाते माइनस छः। और यस जो है, S is the burette reading of sample को डिनोट करता है, बी जो है ब्यूरेट रीडिंग ऑफ ब्लैंक को डिनोट करता है। और titration should be done in ammonia free atmosphere. जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों का प्रोसीजर जो है कंप्लीट होता है।